नमस्कार, मैं निशी भाटिया और इस वक्त आप देख रहे हैं News World India. आज हम मौजूद हैं Uttarakhand की राजधानी में, जहां लगातार सियासत गरमा चुकी है। जी हां, आपको एक बयान बता दें जो अकील अहमद कांग्रेस पार्टी के एक नेता ने एक बयान दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर हमारी सरकार सत्ता में आती है तो हम मुस्लिम यूनिवर्सिटी का गठन करेंगे। तो इसके बाद हरीश रावत के बयानों का जो तीर है वो एक के बाद एक छूटने लगा और उसके बाद जो भाजपा है उन्होंने भी इस मुद्दे को लपक लिया। तो उसके बाद क्या है राजधानी का माहौल, क्या है लोगों की सोच, क्या इस बार जो तुष्टिकरण की राजनीति चल रही है उस पर क्या है जनता की राय, इसको जानने के लिए आज हम यहाँ मौजूद हैं। हम लोगों से जानेंगे उनकी राय और ये भी जानने की कोशिश करेंगे क्या इस बार वोट जो है वो धर्म के आधार पर बटेंगे या फिर चेहरे के आधार पर। तो मैं आपसे जानना चाहूँगी सर कि लगातार जो तुष्टिकरण की जो राजनीति का खेल चल रहा है उसके बाद जो अकील अहमद का एक बयान वायरल हो रहा है जिसमें उन्होंने कहा कि हमारी कांग्रेस पार्टी अगर सत्ता में आती है तो हम कहीं ना कहीं मुस्लिम यूनिवर्सिटी का गठन करेंगे, तो इस पर आपकी क्या राय?
देखिए, हर आदमी को लोकतंत्र में अपनी बात रखने का अधिकार है। अगर उन्होंने इस तरह की कोई बात कही है तो खाली उसमें ये नहीं है कि मुस्लिम ही लोग पढ़ेंगे। अगर मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनती है तो उसमें सब धर्म के लोग पढ़ेंगे। आप हिंदुस्तान में जितनी भी मुस्लिम यूनिवर्सिटियाँ हैं उनको जाके देखिए, आप उनमें रिकॉर्ड देखिए कि उसमें हर धर्म हर जाति का व्यक्ति पढ़ा है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अलीगढ़ Muslim University से Dehradun के जो वर्तमान इस टाइम इस समय कप्तान है वो भी वहीं से ग्रेजुएट हैं, वहीं से उन्होंने शिक्षा दीक्षा ली है। तो ये भाजपा के पास कोई नीति तो नहीं है और ना ही कोई ऐसा पैतरा बचा है। अब सिर्फ वो ये धर्म की राजनीति करते हैं और इस बार देवभूमि की जनता ने तो मन बना लिया है कि सत्ता परिवर्तन करने जा रही है और जो ये धर्म की राजनीति बार बार करते हैं इसको जनता सिरे से नकार रही है।
तो कहीं ना कहीं ये जो मुस्लिम यूनिवर्सिटी की एक वायरल वीडियो हुई, एक वायरल बयान चल रहा है, तो क्या ये एक चुनावी मुद्दा बन सकता है?
नहीं नहीं, देखिए, आज देवभूमि की जनता ने पूरी तरीके से मन बना लिया है कि धर्म के नाम पर वोट मांगने वालों को सिर्फ और सिर्फ जो जुमलेबाजी करते हैं उनको इस बार जनता वोट नहीं करेगी। अगर अकील अहमद जी ने कोई इस तरह का बयान दिया है तो ये एक उनका अपना निजी बयान हो सकता है, पार्टी का इसमें कोई हित नहीं है, ना ही पार्टी का कोई इस तरह का बयान है।
तो मैं आपके पास अभी आती हूँ, पर मैं आपसे भी यही सवाल की राय जानना चाहूंगी कि क्या आपको लगता है मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक चुनावी मुद्दा बन सकता है?
भाजपा जो सरकार है उसने का तो काम ही यही है कि वोटों का पोलराइज करना ना, हिंदू मुस्लिम करना, दंगे कराना।
जी।
अभी देखो यूपी के अंदर क्या हुआ है, ओवैसी के ऊपर जो है गोली चलवा दी गई है, ठीक है ना। तो वो पोलराइजिंग का काम है। और मुस्लिम,
तो आपको लगता है वो कहीं ना कहीं भाजपा के तरफ?
हाँ, तो उन्हीं के लोग हैं, भाजपा के ही लोग हैं वो, और किन के लोग हो सकते हैं?
तो आपको लगता है कि भाजपा ने चलवाई उन पर?
भाजपा के ही लोग हैं वो ना, ये है।
अच्छा, तो आपका क्या मानना है कि ये मुद्दा बन सकता है चुनावी?
और कोई मुद्दा नहीं बनेगा, ठीक है ना। और जनता तो जो है अब सब जान चुकी है कि हाँ भाई इन्होंने पोलराइजिंग करना है बीजेपी ने, और वो नहीं होगा।
बिल्कुल।
तो आपको क्या लगता है इस बार कौन सी पार्टी आ सकती है सत्ता में?
सत्ता में तो सब जो है, देखो जितने भी युवा वर्ग हैं, महिलाएं हैं, सब परेशान हैं बीजेपी गवर्नमेंट से। भी जितने भी हमारे बच्चे जितने भी घूम रहे हैं तो उनको नौकरियों के लिए आवेदन करना है।
तो आपको लगता है कांग्रेस पार्टी वो दिला पाएगी?
बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
बिल्कुल मैं आपके पास भी आती हूँ, पर मैं आपसे भी यही सवाल लेना चाहूंगी, फिर मैं आप लोगों से भी और जानूंगी कि ये क्या चुनावी मुद्दा बनेगा इस बार, क्योंकि कांग्रेस के मैनिफेस्टो में जो जो चीज़ें अभी प्रियंका गांधी वाड्रा आई थी, उन्होंने भी लगातार कई घोषणाएं की महिलाओं को लेके करी, लेकिन क्या इस बार इस बयान के बाद कुछ कांग्रेस के वोट कट सकते हैं?
देखो, जो अकील अहमद जी हैं और उन्होंने जो ये कहा है मुस्लिम University के लिए, तो उनकी बात सही है।
हम्म, जी।
सहसपुर विधानसभा अगर आप देखें, हमारी तो धर्मपुर विधानसभा है, वो सहसपुर विधानसभा है। अगर उन्होंने ये अपने निजी तौर पर कहा है और उन्होंने कहा है कि यूनिवर्सिटी बननी चाहिए, तो इसमें गलत क्या कहा उन्होंने?
हम्म,
क्या मुस्लिम का हक नहीं है पढ़ने का? लेकिन उनका उनका कहने का मकसद ये नहीं था कि सिर्फ वहाँ पर मुस्लिम ही पढ़ेंगे। हर एक धर्म, किसी धर्म विशेष के लिए उन्होंने ये नहीं कहा कि उन्हीं के ही लोग पढ़ेंगे। आप अगर जामिया जामिया इस्लामिया देखें, दिल्ली में है, अलीगढ़ Muslim University देखिए, वहाँ पर सब हर तरह का व्यक्ति पढ़ रहा है, हर धर्म के, हर जाति के, हर एक व्यक्ति वहाँ पे पढ़ाई कर रहा है और देश का नाम रोशन कर रहे हैं। और वहीं से निकलने वाले जो स्टूडेंट है पूरे देश का भी नाम रोशन कर रहे हैं, दुनिया में भी नाम रोशन कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि अगर उन्होंने मुस्लिम University के लिए अगर बोल दिया तो इसमें भाजपा का तो काम ही है वोटों की राजनीति करना, हिंदू मुस्लिम करना, मंदिर मस्जिद करना, पाकिस्तान जिंदा निकालना, ये तो उनका काम है। देखो, अब ये चलेगा नहीं, क्योंकि जनता समझ चुकी है, जनता को विकास चाहिए। युवा आज आज बेरोजगार है।
हम्म,
अगर हम देखें तो सहसपुर विधानसभा में पिछले पाँच साल से बीजेपी की सरकार है और, और केंद्र में बीजेपी की सरकार है। पूरी सहसपुर विधानसभा इतनी बड़ी विधानसभा है, कोई इन्होंने सरकारी कॉलेज बनाया, कोई इन्होंने सरकारी अस्पताल बनाया उस विधानसभा में?
हम्म।
नहीं बनाया, क्योंकि इनका काम सिर्फ राजनीति का है, हिंदू मुस्लिम पाकिस्तान, बस इनका यही काम है।
तो आपको लगता है कि भाजपा जो है अपने सत्ता में जब थी तो उन्होंने कहीं ना कहीं आ, कह सकते हैं डिस्क्रिमिनेशन किया, भेदभाव, या फिर आपको लगा कुछ ऐसा?
साफ नज़र आ रहा है। अगर हम देखें सहसपुर विधानसभा जो है ये पूरी, अगर देखें तो क्यों नहीं बनाया उन्होंने? अगर सवाल किया जाए, कोई एक अस्पताल बनाया उन्होंने, कोई एक शैक्षिक संस्थान अगर वहाँ पे बनाया हो तो हमें दिखा दीजिए।
तो आपको लगता है कि भाजपा ने मुस्लिम्स के लिए कुछ काम किया या नहीं?
नहीं, बिल्कुल नहीं किया, बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं किया।
आज अगर हम देखें तो सड़क, सड़क और ये नाली, ये मुद्दा नहीं है, आज बेरोजगारी मुद्दा है, विकास का मुद्दा है।
जी।
अब सड़क नहीं चाहिए, मंदिर मस्जिद का तो इनका मुद्दा मुद्दा रहेगा ही बीजेपी वालों का। इनको तो तुष्टिकरण करना है वोटों के नाम पे, हिंदू मुस्लिम करना है,
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, तो आपको लगता है कि भाजपा सरकार हिंदू मुस्लिम करती है, बाकी कुछ नहीं है?
काम के नाम पे जीरो है बिल्कुल।
जी।
आप खुद देखिए, आप अगर नज़र दौड़ाओगे धर्मपुर विधानसभा में या सहसपुर, हमारी लगती हुई विधानसभा है सहसपुर, जहाँ आपके वो अ, अखिल जी हैं, वहाँ पे कौन सा इन्होंने स्कूल बना दिया होगा, कौन सा कॉलेज इन्होंने बनाया है, कौन सा इन्होंने अस्पताल बनाया है, आप बताइए।
जी, तो मैं अभी आपके पास भी आती हूँ, पर मैं आपसे जानना चाहूंगी, आपको लगता है क्या कि मुस्लिम के लिए भाजपा सरकार डिस्क्रिमिनेशन कर रही, भेदभाव चल रहा है? और
भेदभाव करती है भाजपा सरकार, बहुत ज़्यादा भेदभाव करती है और विकास के नाम पे जीरो है। सिर्फ विकास विकास चिल्लाते हैं, विकास के नाम पे कुछ भी नहीं है।
अच्छा,
आज रोडों की हालत देख लो हमारे जो है, अभी मैं सर्वे करके आया हूँ, दो दिन से मैं यही सर्वे कर रहा हूँ रोड का जो है, पूरा मार्च से लेकर घंटाघर तक जो है, एक दो एक्सीडेंट तो मेरे सामने समझ लो बेचारे मरने से बचे। इतना बुरा हाल हमारे रोडों का है इस टाइम जो है। और इतना ज़्यादा मतलब इन लोगों ने जो है धर्म की राजनीति और धर्म के मामले में जो है वो फैला कर जो है, यानी कि किसी भी तरीके से वोट मिले, किसी का कैसे भी वो करना पड़े, इससे इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म,
और महंगाई, भुखमरी और ये सब चीज़ जो है इतनी ज़्यादा हो गई कि लोगों ने बेचारों ने अपने काम धंधे रोजगार तक लोगों के बंद हो गए जो है।
तो आपको लगता है भाजपा के कार्यकाल में ये सब हुआ?
भाजपा के कार्य भाजपा के कार्यकाल में ही ये सब होता है और ये सब इसी कार्यकाल में हो रहा है, भाजपा के कार्यकाल में।
तो कांग्रेस के कार्यकाल में ये सब चीजें एडजस्ट
कांग्रेस कांग्रेस के कार्यकाल में कम से कम रोटी तो खाता है आदमी, रोजगार किसी का नहीं छीनता। कांग्रेस के राज में जो है किसी का रोजगार नहीं छीना, गरीबी आई है, हालात आई है देश के ऊपर, सब आएंगे, लेकिन इनके राज में जो है कुछ बीस परसेंट लोग बनते हैं, अस्सी परसेंट लोग जो है बिल्कुल एकदम जीरो पर आ गए बिल्कुल जो है।
जी,
ये इन इस सरकार की नीति है और ये इस सरकार का जो है चलन है, इस सरकार का जो यही चलन है।
कांग्रेस के मुस्लिम यूनिवर्सिटी वाले बयान पर आप क्या कहेंगे?
यूनिवर्सिटी बने अच्छी चीज़ है, सब पढ़े, सब अच्छी बात है कि उसमें कोई कोई धर्म का मामला नहीं होना चाहिए। यूनिवर्सिटी, कॉलेज, स्कूल जो भी है वो सबके लिए होते हैं, सभी के लिए होने चाहिए, वो जो है वो सभी के लिए होते हैं।
जी
किसी मुसलमान का उसमें ठप्पा नहीं होता, कुछ नहीं। यूनिवर्सिटी बने बहुत अच्छी बात है, होनी भी चाहिए। हमारे Uttarakhand में कहीं ऐसी कोई यूनिवर्सिटी नहीं है जैसे और शहरों में है और अलग जगहों पे है। हमारे Dehradun में कोई इस तरह की यूनिवर्सिटी नहीं कि मुस्लिम यूनिवर्सिटी, उसमें सब पढ़े, सब बढ़े और एक नाम रोशन हो, अपने Uttarakhand का नाम रोशन हो, एक जो है ऐसा बन होना हो जाए तो अच्छा है, अच्छी बात है।
आ, मैं आपसे भी यही जान लेती हूँ कि क्या लगता है आपको कि ये चुनावी मुद्दा बन सकता है मुस्लिम यूनिवर्सिटी को?
कोई चुनावी मुद्दा नहीं, बेफालतू का मुद्दा है। मुद्दा अगर आज Uttarakhand के अंदर है तो सबसे बड़ा बेरोजगारी मुद्दा है। यहाँ तीन लोगों को रोजगार मिला है, उसके अलावा किसी को रोजगार नहीं मिला। भाजपा के तीन मुख्यमंत्री को तीन तिगाड़ा उन्होंने काम बिगाड़ा। और महंगाई मुद्दा है, बेरोजगारी मुद्दा है, आज गैस सिलेंडर एक हज़ार रुपये का वो मुद्दा है। आज गरीब को मजदूरी नहीं मिल रही, वो सुबह से जाता है शाम बैठ कर आ जाता है, उसे कोई रोजगार नहीं है। इसके लिए सरकार ने कोई रोजगार के नाम पे बिल्कुल ये जीरो रही है Uttarakhand में। और इस सरकार को, इस भ्रष्ट तंत्री से खनन प्रेमी मुख्यमंत्री को बदलने जा रही है। चौदह दस मार्च को इनकी विदाई होगी इस Uttarakhand प्रदेश से।
तो आपको लगता है कि पूरी पूरी 10 मार्च को भाजपा सरकार सत्ता से हट जाएगी और कांग्रेस पार्टी आ जाएगी?
पांच राज्यों में साफ होने जा रही है भाजपा और पांच राज्यों में कांग्रेस की सरकार स्थापित होने जा रही है। इस देश की जरूरत है, जिसने इस देश को बनाया है, और जो ये यूनिवर्सिटी का मुद्दा है, पोले ये सब पोलराइज करने के इनके मुद्दे हैं। ये मुद्दे 2014, 2019, 2017 में ख़त्म हो चुके हैं। आज तो महंगाई और बेरोजगारी मुद्दा है, आज सबसे बड़ा मुद्दा है, क्योंकि महंगाई से आम आदमी त्रस्त है इस टाइम। जो सरसों का तेल अस्सी रुपये था, आज दो सौ रुपये है। जो पेट्रोल सत्तर अस्सी था वो आज सौ, एक सौ दस, सौ पार कर गया।
हम्म।
सिलेंडर एक हज़ार पार कर गया। अब कांग्रेस की सरकार ने कहा है कि पाँच सौ रुपये का सिलेंडर ऊपर नहीं होगा, उसमें सब्सिडी देगी सरकार और पाँच लाख परिवारों को चालीस हजार रुपये साल देगी और चार लाख युवाओं को रोजगार मिलेगा पाँच साल के अंदर, और जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं वो दुरुस्त होंगी और जो सड़कों का जाल है वो बिछाया जाएगा।
लग, लगता लगातार Uttarakhand में तीसरा विकल्प भी जो है अब जनता को मिल चुका है आम आदमी पार्टी का। आम आदमी पार्टी ने भी लोगों को लुभाने वाले जो मैनिफेस्टो में काम डाले हैं। उसके बाद जो वोट्स की प्रक्रिया होने वाली थी भाजपा कांग्रेस में जो बढ़ते थे वोट, अब वो तीसरी पार्टी के अंदर भी आ चुके हैं। तो आपका क्या मानना है इसमें कि क्या इस बार आम आदमी पार्टी, कांग्रेस या फिर भाजपा में से तीनों के मैनिफेस्टो में से कौन सा सबसे बढ़िया मैनिफेस्टो जो है आम जनता के लिए सबसे बेस्ट रहेगा?
देखिए, भाजपा तो डर के मारे अभी तक मैनिफेस्टो जारी नहीं करा, आठ दिन चुनाव के बाकी रह गए।
जी
भाजपा तो घबराई हुई है क्योंकि उसका जो पिछले साल, जो पिछले चुनाव का मैनिफेस्टो था वही नहीं वो लागू पर गए, वो आगे क्या दोबारा जनता को मुंह दिखाएंगे मैनिफेस्टो के नाम पे। रही आम आदमी पार्टी की बात, वो सिर्फ दिल्ली तक सीमित है और दिल्ली की आर्थिक स्थिति कुछ और है, Uttarakhand राज्य की आर्थिक स्थिति कुछ और है। वो यहाँ कुछ नहीं कर पाएंगे, सिर्फ वो भाजपा की बी टीम है।
जी, मैं अभी आपसे लास्ट कमेंट लूंगी सबसे, पर मैं आपसे ये चीज राय जानना चाहूंगी, तीनों के मैनिफेस्टो में से आम जनता के लिए सबसे अच्छा मैनिफेस्टो किसका था?
कांग्रेस सरकार का। ठीक है
कांग्रेस का अच्छा लगा जो घोषणा पत्र प्रियंका गांधी वाड्रा देखे?
जी जी, वो अच्छा लगा प्रियंका गांधी ने जो बोला है वो सही बोला है कि बीजेपी सरकार के पास सब कुछ है लेकिन कुछ करेगी नहीं जनता के लिए ना।
जी। हम्म।
इनके पास पैसा भी है, इनके पास ओहदे भी है, सर्विस भी है, सब है नौकरियां, लेकिन देंगी नहीं और ना दी। सात साल से यही ड्रामा कर रखा और सिर्फ विकास के नाम पर चिल्लाते हैं, विकास के नाम पर कुछ नहीं है मैडम।
और आपका क्या मानना है इस पर?
देखो, मैनिफेस्टो तो ला, लास्ट टाइम जब सरकार बनी थी तब भी उन्होंने दिया था, और मैनिफेस्टो तो जब भी चुनाव होता है हर एक पार्टी देती है, लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो उस मैनिफेस्टो पे काम करती है और उसको पूरा करने का काम करती है।
हम्म। हम्म। जी, तो मैं आपसे भी जानना चाहूंगी, आपको क्या लगता है?
आ, हमारी जो है आदरणीय ये आई थी प्रियंका गांधी जी, तो इन्होंने जो हमारा ये लॉन्च हुआ है मैनिफेस्टो, उसमें हमने ये हज़ार रुपये सिलेंडर हो रखा है। जब हमारी सरकार आएगी तो हम नौ सौ रुपये करेंगे।
जी, तो उन्होंने तो पाँच सौ रुपए की बात कही थी तो अच्छा, तो पाँच सौ रुपए का सिलेंडर आप चाहते हैं कि महंगाई कम हो?
हम्म। हाँ, वही वही तो पाँच सौ रुपये करेंगे ना। महंगाई तो है ही, महंगाई कम होगी, पाँच सौ रुपये होंगे।
जी, आपका क्या मानना है इस पर?
देखिए, माननीय प्रियंका गांधी जी ने, जो हमारी श्रीमती प्रियंका गांधी जी आई थी, उन्होंने जो उत्तराखंडी स्वाभिमान प्रतिज्ञा की बात की, तो कांग्रेस पार्टी प्रतिज्ञा में विश्वास रखती है, ना कि जुमलेबाजी में। और जो प्रतिज्ञा कांग्रेस पार्टी ने ली है वो निश्चित तौर पे 2022 में आपको नज़र आएगी और निश्चित तौर पे जो सरकार बनेगी वो कांग्रेस की बनेगी।
जी, तो कांग्रेस पार्टी की जैसे आप सभी ने बात की कि कांग्रेस पार्टी सत्ता में आएगी तो महंगाई, बेरोजगारी, इस पर काम किया जाएगा, तो मुख्यमंत्री के चेहरे में जो मुख्यमंत्री प्रत्याशी हैं वो हरीश रावत है, तो आपको लगता है कि वो बढ़िया काम करेंगे इस बार?
जो माननीय हरीश रावत जी का कार्यकाल रहा पिछले ढाई तीन साल का, वो बहुत अच्छा कार्यकाल था। इन्होंने डबल इंजन का झांसा देकर इस सत्ता को कब्जा किया, लेकिन जनता चाह रही है, हरदा को दिल से चाह रही है और 2022 के चुनाव में हरदा को मुख्यमंत्री के रूप में इस प्रदेश की जनता चाहती है और वहीं आएंगे। 10 मार्च का दिन होगा और हरदा के नाम होगा।
दस मार्च का दिन हरदा के नाम होगा, तो आपका क्या कहना है?
देखिए, मुख्यमंत्री कौन होगा ये तो शीर्ष नेतृत्व तय करेगा, मैं इस पे तो नहीं जाना चाहूँगा। पर हाँ, जो इस समय Uttarakhand देवभूमि में जो माहौल बन रहा है वो कांग्रेस के लिए माहौल बन रहा है। आप किसी भी विधानसभा में जाएंगे तो जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं उनके साथ अपार जनसमूह उमड़ रहा है, तो कहीं ना कहीं देवभूमि में बदलाव निश्चित तौर पे होने जा रहा है।
जी, आपका क्या मानना है इस पर कि सीएम के चेहरे में कौन सबसे बेस्ट रहेगा, धामी, हरीश रावत या फिर कर्नल अजय कोठियाल?
हरीश रावत? हरीश रावत।
हरीश रावत। और आप?
हरीश रावत ही बनेंगे मुख्यमंत्री।
हरीश रावत। और आपका क्या कहना हरीश रावत जी।
हरीश रावत ठीक बनता है।
तो कहीं ना कहीं हरीश रावत जी की लहर जो है बहुत तेजी से दौड़ रही है। तो इसके अलावा और भी लोगों से बातचीत करके इस बात का अंदाज़ा लगाएंगे कि क्या है चुनावी माहौल। तो आपको क्या लगता है कि ये जो मुस्लिम यूनिवर्सिटी का एक बहुत बड़ा मुद्दा उभर कर आ रहा है, कांग्रेस पार्टी लगातार इस पर बयानबाजी चल रही है, विपक्षी जो है भाजपा भी इस पर लगातार कोई मौका नहीं छोड़ रही है इस मुद्दे पर, तो आपका क्या कहना है इस पर, मुस्लिम यूनिवर्सिटी चुनावी मुद्दा बन सकता है या नहीं?
देखिए, ये कोई नई बात नहीं है कांग्रेस के लिए, वो सदैव से मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति अपनाते आए हुए हैं। और आप ये मानिए कि जिस समय बापू देश के लिए बापू बनाए गए हैं महात्मा गांधी जी, और मैं तो उनको बापू नहीं मानता, खैर मैं आपको बता देता हूँ, उनके द्वारा जिस समय देश का बंटवारा हुआ सन सैंतालीस में, और उस बर्बर अत्याचार के साथ हिंदुओं को मार काट कर पाकिस्तान से खदेड़ दिया गया, जबकि धर्म के आधार पर बंटवारा हुआ था और दो देश बने थे, एक पाकिस्तान मुसलमानों के लिए, एक हिंदुस्तान हिंदुओं के लिए। लेकिन आप देखिएगा कितनी बड़ा तुष्टिकरण किया गया कि उन्होंने कहा कि जो मुसलमान यहाँ रहना चाहे वो इस देश में रह सकते हैं, जबकि हिंदुओं को वहां से मारकर काट कर भगा दिया गया।
तो आपको लगता है कांग्रेस जो तुष्टिकरण की राजनीति कर रही है इस वक्त?
देखिए, कांग्रेस कर रही है और कांग्रेस हाशिए पर है, उसने अपने ताबूत में जो अंतिम कील ठोकनी थी वो भी ठोक दी। इस प्रदेश देवभूमि की पवित्रता यहाँ के चार धाम से है, ना कि मुस्लिम तुष्टिकरण से। आज परिस्थिति इतनी बद से बदतर हो गई है, आप डेमोग्राफिक बदलाव यहाँ देखिएगा, यहाँ मुस्लिम जनधार इतना ज्यादा बढ़ चुका है कि आए दिन यहाँ पर लूट और ऐसी बड़ी बड़ी घटनाओं को अंजाम देने वाले वो लोग आ रखे हैं जो पश्चिम uttar pradesh से योगी राज में भगाए गए हैं। वो सब अपराधी यहाँ पर सीमावर्ती इलाकों पर जाकर बसे हैं और वहां पे देश की सुरक्षा के ऊपर भी प्रश्न चिन्ह लगाने वाली यह कांग्रेस सरकार है, क्योंकि इसके कार्यकाल में ही बस्तियों में बसाए गए अवैध रोहिंग्या, बांग्लादेशी और आज भी उनके वोट बन चुके हैं। वो यहाँ के एक सम्मानित नागरिक के नाते वोट दे रहे हैं, जबकि वह इस देश का दुर्भाग्य है।
हम्म, तो आपको लगता है कहीं ना कहीं भाजपा और कांग्रेस के बीच जो कांग्रेस पार्टी है वो लगातार तुष्टिकरण की राजनीति कर हेटरेट फैला रही है और मुस्लिम जातिवाद ये जो चल रहा है।
देखिए, मैं स्पष्ट बताऊं आपको कि राजनीति में अभी तक कोई भी इतना स्वच्छीकरण करने वाला व्यक्ति नहीं है, चाहे वो भाजपा ही क्यों ना हो। भाजपा के अंदर भी ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के नाते ऐसे बड़े बड़े दायित्वों पर मुसलमानों को बिठाकर बैठे हुए हैं, जो अपने मुस्लिम एजेंडे को साधने के लिए भाजपा के अंदर बैठे हुए हैं। तो उनकी एक नीयत है, उन्होंने सिर्फ एक गजवाए हिंदी की परिकल्पना करी हुई है और इस देवभूमि के पवित्रता के लिए वो लोग लगे हुए हैं और उसका साथ देने वाली कांग्रेस पार्टी सदैव से उनके साथ रही है। और आज भी मुस्लिम तुष्टिकरण का सबसे बड़ा उदाहरण यही है कि सहसपुर क्षेत्र में एक बड़ी मुस्लिम यूनिवर्सिटी को बनाने का मकसद क्या है उनका, किस प्रकार वो मुसलमानों को एक कुरान शरीफ का एक ऐसा इल्म देना चाहते हैं जो देश से बिल्कुल कट कर रह रहे हैं, जबकि केंद्र सरकार के द्वारा एजुकेशन की स्थिति सुधारने के लिए मदरसों को अपग्रेड किया गया, वहां पर हाईटेक शिक्षा की गई, सिर्फ इसीलिए कि वो उस शरीयत कानून से बाहर निकले, शरीयत से बाहर निकले।
हम्म, तो आपको क्या लगता है कि सच में जो अगर कांग्रेस पार्टी सत्ता में आती है तो मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनानी चाहिए या नहीं?
नहीं, बिल्कुल नहीं, किसी हाल में नहीं, और उसे बनने भी नहीं देंगे। आम समाज को इसका विरोध करना पड़ेगा, सड़कों पर उतरना पड़ेगा, चाहे किसी भी स्थिति में उसको सड़क पर उतरकर आंदोलन करने पड़े, करना पड़ेगा। यह देवभूमि है, यहाँ की पवित्रता मठ मंदिर और अध्यात्म है। मुस्लिम यूनिवर्सिटी कभी भी नहीं,
तो आपका मानना है साफ स्पष्ट शब्दों में कि मुस्लिम यूनिवर्सिटी राजधानी में नहीं बननी चाहिए?
बिल्कुल नहीं बननी चाहिए। और उसके लिए अगर लामबंद होना पड़ा तो हम लोग आम सामाजिक कार्यकर्ता और आम आदमी होने के नाते हम लोग सड़कों पर उतरेंगे, लेकिन उसको कदापि नहीं होने देंगे। और उसके लिए, उसके विरोध में बजरंग दल विश्व हिंदू परिषद ने एजेंडा लिया है और आपने देखा होगा उसके तुरंत बाद अगले दिन पीसी हुई है उस क्षेत्र में अपने संगठन के कार्यकर्ताओं के द्वारा, और उन्होंने पीसी में स्पष्ट कह दिया कि अगर ऐसी कोई भी भावना किसी भी पार्टी के मन में, किसी भी पार्टी के मन में, तो वो उस भावना को बिल्कुल त्याग कर दे, क्योंकि सड़कों पर लामबंद होने के लिए तैयार है विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल।
और इसके अलावा जो मैं आखिरी प्रश्न आपसे पूछना चाहूंगी कि क्या अब राजनीति धर्म के आधार पर होगा या फिर कि इसके अलावा भी कोई चेहरा देख के या फिर चुनावी मुद्दे को देख के होगा कि सिर्फ धर्म?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, राजनीति इस, इस देश की राजनीति में सही पूछा जाए धर्म कभी लिया ही नहीं गया। धर्म के नाम पे अगर लिया गया तो मुसलमानों का धर्म मुसलम, मुस्लिम धर्म लिया गया, हिंदू धर्म को कभी तवज्जो नहीं दी। पहली बार है कि आज राम के नाम पर वोट मांगने के लिए विपक्षी भी जा रहे हैं। और मेरा कहना है कि धर्म बचा तो देश बचेगा, धर्म बचा तो देश बचेगा, और नहीं तो अपना भारत केवल एक अवशेष बचेगा। राम बचेंगे, कृष्ण बचेंगे, चारों पावन धाम बचेंगे, नारी का सम्मान बचेगा, और नहीं जागे अब भी तो जिहादी परिवेश बचेगा।
धर्म बचा तो देश बचेगा। तो ये धर्म हिंदू धर्म के, सनातन धर्म के आधार पे बना हुआ है, तो इसकी जो लोक लाज और मान्यता है वो हिंदू सनातन संस्कृति के ऊपर ही है।
अच्छा अच्छा जी, तो मैं आपके पास भी आती हूँ, पर आपसे जानना चाहूंगी कि आपको लगता है मुस्लिम यूनिवर्सिटी इस बार चुनावी मुद्दा बन सकता है?
नहीं, चुनावी योद्धा बनना तो नहीं चाहिए, मुद्दे और भी हैं अभी।
हम्म
पहले तो बेरोजगारी, महंगाई, ये सबसे बड़ा मुद्दा है, ज्वलंत मुद्दा है, राष्ट्रीय मुद्दा चल रहा है इस समय।
हम्म
और अभी तो सिर्फ बात ही उठी है कि मुस्लिम यूनिवर्सिटी बन रही है और नेता वादे बड़े-बड़े करते हैं चुनाव के समय पर, यूनिवर्सिटी बना देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, जब बनेगी तब देखेंगे क्या होता है उसका।
हम्म
लेकिन फिलहाल जो मुद्दे हैं, महंगाई, बेरोजगारी बड़ा मुद्दे हैं।
तो आपको लगता है कि इस बार राजधानी में मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक बननी चाहिए या नहीं?
मैं आपको कह तो दिया, अभी तो खाली वादा हुआ है। हमारे कहने से क्या होता है, हम तो बहुत कुछ चाहते हैं, संस्कृत महाविश्वविद्यालय भी बनना चाहिए और जितनी भी स्कॉलरशिप वगैरह मिलती है बच्चों को वो मिलनी चाहिए।
हम्म हम्म
ये पहले की जो मांगे वो तो पूरी करें। अब ये नया जुमला लेके आ गए हैं कि यूनिवर्सिटी बननी चाहिए, मुस्लिम यूनिवर्सिटी, तो खाली ये वोट बैंक की राजनीति होती है और कुछ नहीं होती है। इससे बड़े
तो आपको लग रहा है कि धर्म के आधार पर जो है अब राजनीति चल रही है?
देखिए, धर्म के आधार पर राजनीति चल रही है या राजनीति के आधार पर धर्म चल रहा है, ये तो समझ में आ नहीं रहा पब्लिक को कुछ भी, ठीक है ना।
हम्म हम्म
तो कहना यह है कि पहले आप जो मूल समस्याएं हैं, राज्य की हो, देश की हो, उसको सुलझाना चाहिए।
हम्म हम्म
ये बड़ी बड़ी बातें करके यूनिवर्सिटी बन जाएगी, ये बन जाएगी, वो बन जाएगी।
जी
अभी आप दुनिया, मैं तो कहता हूँ यूनिवर्सिटी को छोड़िए, पहले बेसिक शिक्षा का स्तर सुधरना चाहिए। बेसिक शिक्षा का स्तर सुधरना चाहिए कि वहाँ पर आप देखिए कि अध्यापकों की कमी है या मूलभूत सुविधाएं जो होती हैं प्राइमरी से स्टार्ट करें आप, प्राइमरी स्कूल से, तो वहाँ पर वो नहीं होती हैं।
हम्म ठीक
पहले उसको सुधारो। बड़ी बड़ी बातें करके और एक तरफ वोट की राजनीति करना ही अच्छा नहीं है।
जी
और जैसे आपने कहा कि धर्म की राजनीति या राजनीति का धर्म, ये समझ में नहीं आ रहा है पब्लिक को।
हम्म हम्म
अभी पब्लिक को समझ में आ रहा है कि उसकी नौकरी की बात कौन कर रहा है, महंगाई की बात कौन कर रहा है, ठीक है ना, कारोबार की बात कौन कर रहा है।
हम्म हम्म तो आपको क्या लगता है कि कौन सी पार्टी जो है वो इस सब काम पर ध्यान देगी? कोई है आपको लगता है?
देखिए, पार्टी क्या है, पार्टी के एजेंडे सबके एक हैं।
हम्म
आज कोई भी व्यक्ति कितना भी अच्छा जो है उसका टैलेंट क्यों ना हो, वो किसी पार्टी का टिकट नहीं पा सकता है।
हम्म
पार्टी के टिकट बेचे जाते हैं, ठीक है ना। तो समाज, जो समाज सेवा करना चाहते हैं वो राजनीति में आ नहीं सकते हैं, टिकट बिक रहे हैं।
जी
तो राजनीति का आप स्तर देख लीजिए, राजनीति किस तरफ जा रही है, ये है ना।
जी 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 तो मैं आपसे जानना चाहूंगी फिर आपको सीएम की पसंद में, सीएम के चेहरों में कौन पसंद है? कोई तो होगा चेहरा जो आपको लगता है कि इस बार सीएम बनने लायक है।
मैं आपको बताता हूँ, हमारे तय करने से कुछ नहीं होगा।
ऊपर के जो नेता होते हैं वो पहले तय करके बैठ बैठते हैं कि भाई वहीं वो आपकी वाली बात आ जाती है कि देखते हैं कि धर्म जाति ये सब किसका कितना आधार है, उसके आधार पर जो अलग अलग पार्टियों के बड़े बड़े नेता हैं वो तय करते हैं कि किसको सीएम बनाया जाए। और सीएम कोई भी बने, हमारी अगर कोई अगर भाजपा आती है तो हम तो कहते हैं पुष्कर धामी जी अच्छे हैं, कांग्रेस आती है तो हरीश रावत जी अच्छे हैं, जो सीनियर लीडर हैं जिनके पास में कम से कम सरकार चलाने का अनुभव हो।
हम्म, हम्म, अच्छा,
कल को ये ना हो सरकार जो है तीन महीने छः महीने चली, उसके बाद विधायक इधर के उधर हुए, सरकार गिर गई, तो हमारे वोट का क्या महत्व रह जाता है। और ये तो सबसे बड़ी राजनीति के अंदर जो थैलियों का मोल चल रहा है ना कि आज इसको खरीदो, उसको तोड़ो, उसको खरीदो, तो हमारे वोट का महत्व वहाँ रह नहीं जाता है।
ठीक, अच्छा,
तो मुख्यमंत्री ऐसा होना चाहिए जो अनुभव हो, सबको साथ लेके चले। कम से कम ये ना हो कि कल को सरकार बने और छः महीने साल में गिर जाए, दोबारा चुनाव हो, तो हमारे वोट का महत्व वहाँ बिल्कुल खत्म हो जाता है।
ठीक है जी। तो मैं आपके पास आती हूँ, पर मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आपको क्या लगता है कि मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक चुनावी मुद्दा है या फिर ये धर्म के नाम पर तुष्टिकरण चल रहा है?
और विधायकों।
कांग्रेस प्रारंभ से जो तुष्टिकरण की राजनीति करती आ रही है, आज भी वही कर रही है और इस पर्वतीय आंचल जैसे देश में, प्रदेश में भी वही काम कर रही है तुष्टिकरण का।
जी जी, हम्म, हम्म, जी,
और शुरुआत से ही जो कांग्रेस का रोल रहा है कि बांटो और राज करो। अब वो क्या चाह रही है, पर्वतीय क्षेत्रों में तो बहुत क्लियर है, अब वो मैदानी क्षेत्रों में चाहते हैं किसी न किसी तरह के हम जो ये मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र है, सहसपुर है, यहाँ का है, धर्मपुर है, हम चाहते हैं कुछ वोट इनसे हासिल कर लें, तो इसमें एक ढिंडोरा पीट दीजिए, मुस्लिम यूनिवर्सिटी बना देंगे, तो बिल्कुल भी इसमें कोई सच्चाई नहीं और बांट ही रहे एक हिसाब से, इसमें कोई मजबूत बात भी नहीं है और ऐसा होना संभव भी नहीं है।
हम्म, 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 जी।
ये दे, दे
तो आपको लगता है कि कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं एक मुस्लिम समुदाय को इकट्ठा करने के चक्कर में, हाँ,
खुश करने के लिए, खुश करने के लिए ऐसा कर रही है, खुश करने के लिए ऐसा कर रही है, बिल्कुल बिल्कुल वोट बटोरने के लिए।
वोट बटोरने के लिए सब चल रहा है, आपको लगता है?
एक्चुअली बात ऐसी है कि मुस्लिमों के हितैषी कांग्रेस कभी भी नहीं, अगर हितैषी होता तो आज से पूर्व कब से वो मुस्लिमों के लिए कुछ ना कुछ कर रहे हैं, वो कहीं विकास भी होता ना। आज भी वो अल्पसंख्यक क्यों है, आज भी पिछड़े हैं क्यों आखिरकार? वो हमेशा से ही उनको एक वोट बैंक समझते हैं और वो उसको वोट बैंक ही बनाना चाहते हैं। अगर वो वोट बैंक इतने साठ सत्तर सालों में, तब तो कांग्रेस जो है मुस्लिमों को पता नहीं कहाँ ले जाती, लेकिन आज भी वो गरीब है, अशिक्षित है, पिछड़े हैं, शोषित है, वंचित है, इसी वजह से क्योंकि वोट बैंक ही बने रह गए हमेशा, विकास उनका हुआ नहीं।
अच्छा, अच्छा जी। तो मैं आपसे जानना चाहूंगी कि फिर आपको क्या लगता है कि कौन सी पार्टी इस बार सत्ता में आएगी तो क्या काम करेगी?
Uttarakhand, Uttarakhand में बीजेपी के आने के ज़्यादा चांस है, Uttarakhand में बीजेपी के आने के ज़्यादा चांस है।
अच्छा, तो बीजेपी आपको लगता है कि आ जाएगी?
हम्म, हम्म। हाँ, इसके पी-, इसके पीछे जो है बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि जो है Uttarakhand में लोग मोदी को कहीं ना कहीं मानते हैं, भले ही पर्वतीय यहाँ के पहाड़ के लीडरों को कम माने या Uttarakhand के जो मूल है उनको कम माने, लेकिन इस चीज़ पे लोगों का ज़्यादा विश्वास है कि मोदी जी यहाँ अच्छा काम कर रहे हैं।
हम्म, हम्म,
और यहाँ एनएच का काम अच्छा भी हुआ है गंगोत्री तक, चाहे केदारनाथ हो, गंगोत्री हो, चारों एनएच की जो रोड है बहुत बढ़िया बनी है, इसमें कोई शक नहीं।
हम्म, हम्म, हम्म,
आप जो है फोर लेना, हरिद्वार से गंगोत्री भी है, बद्रीनाथ भी है, केदारनाथ भी है, सब जगह अच्छी लेने बनी है।
ठीक है, तो मैं आपके पास आती हूँ। उससे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आपको क्या लगता है मुस्लिम यूनिवर्सिटी इस बार चुनावी मुद्दा बनने वाला है?
मैडम, चुनावी मुद्दा तो कुछ भी हो सकता है, और स्पेशली ये नहीं कि आप मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनाए, सबसे पहले आप प्राइमरी स्कूल को ठीक कर दीजिए, यूनिवर्सिटी तो बाद में बनेगी वो, ठीक है ना।
हाँ। हम्म।
ये तो मुद्दे तो आते रहेंगे, मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनाए, विश्वविद्यालय बनाए, ये बनाए, वो बनाए। मैडम नहीं, मैं तो मानता है ये होना ही नहीं चाहिए।
तो आपको लगता है इस मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम पर, मुस्लिम समुदाय को इकट्ठा करने के नाम पर राजनीति चल रही है?
मैडम बिल्कुल चल रही है वो तो, और क्या, बीजेपी अपने रोटियां सेक रही है, कांग्रेस अपनी रोटियां सेक रही है।
हम्म। तो बीजेपी कैसे रोटियां सेक रही है?
मैडम वो भी बोल रही है कि ये काम करें, मंदिर बनाए, मस्जिद बनाए, ठीक है ना। अब कांग्रेस बोल रही है कि मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनवा देंगे।
तो धर्म के आधार पर राजनीति चल रही है।
बिल्कुल बिल्कुल चल रही है, और क्या।
जी। तो आपको लगता है कि धर्म के हिसाब से ही अब वोट भी बढ़ जाएंगे?
नहीं, मैं तो मानता हूँ नहीं होने चाहिए।
हाँ।
अगर हम हिंदू हैं तो हमें देखना चाहिए कि हमें धर्म देखें या नेता देखें हम, ठीक है ना,
जी जी जी।
बात बोलना चाहूँगा मैं।
हाँ।
ठीक है ना मैम। अगर मेरे को धर्म ही चाहिए तो मैं काम करता हूँ, घर में दिया बत्ती अगरबत्ती करता रहता हूँ और अपने यहाँ खाना देख लूँगा, भगवान दे देगा खाना मेरे तो मुझे, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
इधर से मुस्लिम यूनिवर्सिटी हो जाएगी, एक काम करो बच्चों को मुस्लिम यूनिवर्सिटी में भेज दो, बाद में क्या होगा आपके सब जानते ही हैं मुस्लिम यूनिवर्सिटी में क्या होता है, फिर तो फायदा क्या है हमें मुस्लिम यूनिवर्सिटी का?
तो मुस्लिम यूनिवर्सिटी का आपको लगता है कि कोई फायदा नहीं होगा इस राज्य में?
मैं क्या, क्या फायदा है? कुछ फायदा नहीं है। मुझे बताएं ना आप, हमें रोजगार दीजिए, रोजगार मिलेगा तो शिक्षा मिलेगी, शिक्षा भी होगी, सब कुछ होगा ना। यूनिवर्सिटी खोल के फायदा क्या होगा फिर?
जी जी जी। तो आप क्या कहना चाह रहे थे कि
मैं यही कहना चाह रहा था, अभी ऐसे आपने कहा धर्म के आधार पर राजनीति हो रही है, सबसे बड़ा धर्म वो राष्ट्रधर्म है, और हिंदू हो, मुस्लिम हो, किसी भी धर्म के लोग हों, वो इस देश के नागरिक हैं।
हम्म,
ये तो एक वैश्विक वैश्विक जो है कानून है, जो जिस देश में पैदा हो गया वो वहाँ का नागरिक है, उसको समान, और हमारा संविधान भी कहता है समानता, पहली चीज़ समानता है, समानता का अधिकार सभी के लिए है। और जो जिसके बारे में नेता बात नहीं करना चाहते हैं वो चीज़ है हेल्थ। आप देखिए कोरोना काल में क्या हाल हुआ देश का, पूरे देश का। हमारे पास में जो मूलभूत सुविधाएं थी, चाहे वो डॉक्टर्स का स्टाफ स्टाफ की कमी हो, चाहे वो दवाइयों की कमी हो, हमने झेली है। दूसरी चीज़ जो है शिक्षा। देखिए शिक्षा और स्वास्थ्य, जिस भी राष्ट्र में ये दो इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत होंगे वो राष्ट्र अपने आप उन्नति करेगा। तो इसकी ही बात होनी चाहिए। अभी आप खाली एक चीज़ को लेकर चल रही है कि मुस्लिम यूनिवर्सिटी बननी चाहिए नहीं बननी चाहिए, मेरा तो ये कहना है वो पार्टी सच्ची पार्टी होगी जो कहेगी कि हम अध्यापकों की भर्ती करेंगे और अध्यापकों का वेतनमान इस प्रकार से रखेंगे कि अच्छे अध्यापक छोटे छोटे स्कूल में पढ़ाने के लिए तैयार हो जाएं। तो ये काम नेताओं को घोषणाएं करनी चाहिए और घोषणाएं नेताएं बहुत करते हैं, उसके बाद में क्या होता है वो तो पब्लिक आपको पता ही है।
जी, तो जैसा कि उन्होंने बताया कि घोषणाएं बहुत करते हैं राजनेता पर, लेकिन धरातल पर कितना काम होता है वो किसी को नहीं पता। तो और लोगों से जानने की कोशिश करते हैं कि वाकई में मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक चुनावी मुद्दा होने वाला है या फिर ये सिर्फ धर्म के नाम पर तुष्टिकरण की राजनीति चल रही है। तो आइए लोगों से जानने की कोशिश करते हैं। क्या लगता है आपको कि चुनाव में अब मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक मुद्दा होने वाला है, इसके नाम पर वोट बटेंगे?
जी बिल्कुल सही है, ये एक सिर्फ राजनीतिक खेल है। उन्होंने कौन सा यूनिवर्सिटी का कह दिया और कोई घोषणा कर दी है तो कौन सा एकदम बन गई है वो, सिर्फ चुनावी मुद्दा है और कुछ नहीं है।
जी जी जी। हम्म
इस टाइम हर पार्टी जो भी आएगी वो मुद्दे कर रही है, बातें कर रही है, कोई ऐसे वो नहीं है इसमें भी।
हम्म
और कौन सा उन्होंने कह दिया और कौन सी बन गई है, वो तो बीजेपी भी यही कहेगी, कांग्रेस भी यही कहेगी इस टाइम तो भाई यही है।
हम्म। तो आपको लगता है कि कांग्रेस पार्टी है, बीजेपी है, सिर्फ इस टाइम जो वादे कर रही वही होगा?
हाँ, सिर्फ इलेक्शन का है, बस सर पे जो इलेक्शन है तो उन्होंने कह दिया कि वो यूनिवर्सिटी के लिए हम कर देंगे, घोषणा करेंगे और यूनिवर्सिटी बनवाएंगे।
हम्म।
और कौन सा उन्होंने कहा है कि बंद कौन सी गई है वो, बहुत समय लगेगा इन बातों में तो।
जी। तो आपको क्या लगता है फिर कौन सी पार्टी आएगी? और बीजेपी आएगी?
आएगी तो बीजेपी आएगी, तो बीजेपी ही आएगी और कोई नहीं आएगी। आनी सिर्फ सत्ता।
बीजेपी क्यों?
हाँ, भाजपा तय है, मुख्यमंत्री धामी पे लोगों को बड़ा भरोसा बहुत है, युवा है, इस बार इसलिए मौका उनको जरूर मिलेगा।
अच्छा जी। तो अब और लोगों से भी जानने की कोशिश करते हैं कि क्या वाकई में ये तुष्टिकरण की राजनीति कहीं हद तक काम दिखाएगी या फिर ये सिर्फ चुनावी मुद्दा चुनाव के समय इसका परचम लहराएगा? तो आप, आप, आपकी क्या राय है इस पर कि क्या ये मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक चुनावी मुद्दा बन सकता है?
मैम इस बारे में कोई राय नहीं है।
इस बारे में आप कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन आपको क्या लगता है कांग्रेस पार्टी चुनाव आने से पहले एक बयान वायरल हुआ जिसमें अकील अहमद ने एक बड़ी बात कही, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर हमारी पार्टी कांग्रेस चुनाव में सत्ता में आती है तो उसके बाद हम लोग एक मुस्लिम यूनिवर्सिटी का गठन करेंगे इस Uttarakhand राज्य में।
मैडम इस बारे में कोई जानकारी नहीं है।
तो आपको क्या लगता है कौन सी पार्टी आएगी फिर?
पार्टी बीजेपी ही आनी चाहिए।
बीजेपी? बीजेपी क्यों?
मैडम सारे काम बढ़िया कर रही है बीजेपी, कोई दिक्कत वाले कोई काम नहीं है मैडम।
अच्छा
सारी स्कीमें जो हर चीज़ में आगे है बीजेपी है, काम भी कर रही है, सारी योजनाएं भी है बीजेपी ने दे रखी है। बताइए।
अच्छा, तो आपको लगता है कि बीजेपी बीजेपी आएगी।
बीजेपी ही आएगी मैडम।
और एक मुद्दा जो आप सोचते हैं कि इस बार अगर बीजेपी सरकार आए तो फिर क्या करे वो?
मैडम आएगी तो जैसे चल रहा है ऐसे ही चलता रहेगा, क्या करना है बताइए आप।
तो आपको लगता है कि कुछ विकास हो या फिर
मैडम विकास तो हो ही रहा है, देखो कितनी उन्होंने योजनाएं दे रखी है मोदी जी ने। मुद्रा लोन उन्होंने दे रखा, श्रम योजना उन्होंने दे रखी है, पाँच लाख रुपए का बीमा।
कांग्रेस ने भी तो अपना मैनिफेस्टो तैयार किया, उसमें भी काफी वादे किए।
तैयार करा मैंने, वो तो इतने सालों से राज कर ही रही थी, कुछ करा तो था नहीं। बीजेपी आ रखी, उन्होंने सारे काम करे हैं बताओ। मोदी जी आ रखे हैं, योगी जी आ रखे, सारे काम कर ही रहे हैं वो।
अच्छा, तो इन्हें लगता है कि कहीं ना कहीं मोदी जी आ रखे हैं, उन्होंने भी काफी काम किया है। तो उसके बाद राजनीति का जो खेल है वो सिर्फ तुष्टिकरण की राजनीति तक ही सीमित नहीं है, इसके अलावा भी विकास कार्यों को लेकर अब जनता अपना मन बना चुकी है और किस राजनेता को इस बार गद्दी पर बिठाना है वो राजनेताओं की जो सोच है या फिर आप कहेंगे कि जो भी इनका चुनावी मुद्दा है उसके बेसिस पर अब चुनाव नहीं लड़े जाएंगे, विकास कार्य देखकर लड़े जाएंगे। और कई लोगों का मानना है कि धर्म के आधार पर भी इस बार चुनाव लड़े जाने वाले हैं। फिलहाल और लोगों से हम बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं और ये जानने का भी प्रयास कर रहे हैं कि वाकई में क्या ये मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक चुनावी मुद्दा बन सकता है, क्या मुस्लिम यूनिवर्सिटी अगर राज्य में बनती है तो उसके बाद क्या इसके नफा और नुकसान होने वाले हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सचिन के साथ मैं निशी भाटिया, Dehradun.